Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज हम पढ़ने वाले हैं last six months के Current Affairs. तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वीडियो को एंड तक देखिए। हम यहाँ पे top 400 क्वेश्चंस को कवर करेंगे ऑफ जनवरी, ठीक है, फ्रॉम जनवरी टू जून 2023। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और क्योंकि ये 400 क्वेश्चंस हैं थोड़ा लेंदी हो जाएगा, इसलिए हम ज़्यादा एक्सप्लेनेशन ना दे करके जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, the first meeting of governing board of BIMSTEC energy centre held at. तो ये बिम्स्टेक एनर्जी मीटिंग कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी बेंगलुरु में। तो आपके लिए इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कि बिम्स्टेक वाज फाउंडेड इन, तो आपका आंसर होना चाहिए 1997 में बिम्स्टेक को फॉर्म किया गया था। इसका हेडक्वार्टर जो है ये है ढाका बांग्लादेश में, और इसके मेंबर्स हैं Bangladesh, Bhutan, India, Myanmar, Nepal, Sri Lanka and Thailand. तो ये सारे हैं मेंबर्स ऑफ बिम्स्टेक। तो आपको मैंने इसका ट्रिक भी बताया है, अगर आप जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Asia's largest 4 metre liquid mirror telescope unveiled at. तो एशिया का सबसे लार्जेस्ट टेलीस्कोप कहाँ पे अनवील किया गया है? ये किया गया है इन उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI foundation day is on. तो आरबीआई का फाउंडेशन डे कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है ऑन अप्रैल फर्स्ट। तो बात करें आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसको फॉर्म किया गया था अप्रैल फर्स्ट 1935 को। गवर्नर हैं प्रेजेंट इसके शक्तिकांत दास, और ये बनाया गया था बाय हिल्टन यंग कमीशन। इसके अलावा क्या आप बता सकते हैं कि पहले गवर्नर कौन थे आरबीआई के? बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन एग्जाम्स का। तो जो जो क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रही हूँ आपको उनका कमेंट सेक्शन में आंसर देना है। तो आपको बताना है कि पहले गवर्नर कौन थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। Next question, which country has become thirty first member of NATO after Turkey parliament voted to approve its application? तो एक्चुअल में नाटो में पहले 30 कंट्रीज थी, अब एक थर्टी फर्स्ट मेंबर यहाँ पे जुड़ गया है। तो ये कौन है आपसे ये पूछा जा रहा है बस यहाँ पे, वेरी इंपॉर्टेंट, आ सकता है एग्जाम में आपके। तो ये है फिनलैंड। तो फिनलैंड जो है न्यूली ज्वाइन की है नाटो। नेक्स्ट है, what is the India's rank in passport index 2023। तो पासपोर्ट इंडेक्स में यहाँ पे इंडिया की रैंक है 144। तो देखिए मैंने आपको पहले भी बताया है, हेनली पासपोर्ट इंडेक्स अलग है और ये पासपोर्ट इंडेक्स ये अलग है, दोनों में रैंक्स अलग-अलग आते हैं। तो हेनली पासपोर्ट इंडेक्स मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, साथ में सारे इंडेक्सेस जितने भी हैं 2023 के उनको मैंने ऑलरेडी इंडेक्स वाला वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा ऊपर आई बटन में, तो डेफिनेटली जाके उसको चेक करिए, ठीक है।
Next question, who has won the World Vaccine Congress? तो किसने जीता है वर्ल्ड वैक्सीन कांग्रेस? तो ये जीता है भारत बायोटेक ने। तो गाइज देखिए यहाँ पे सारे क्वेश्चंस जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड टॉपिक्स जो भी होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट, मैंने उनको लिया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिए, इससे क्या होता है बहुत लोगों से तक ये पहुँचेगा वीडियो, ठीक है। और इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Next question, who has won Australian Grand Prix? तो ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है? तो ये जीता है मैक्स वर्स्टैपन ने। तो मैंने इसका भी आपको ट्रिक बताया हुआ है ऑलरेडी कि कैसे आपको याद रखना है ये सारे ग्रैंड प्रिक्स, क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं ये। तो उसको भी जो लिंक है गेम्स वाला मैं आपको यहाँ पे दे दूँगी, तो आप वहाँ से जाके देखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as vice chief of Indian Navy? तो इंडियन नेवी के वाइस चीफ बन गए हैं यहाँ पे संजय जसजीत सिंह। बात करें इंडियन नेवी की, स्टैब्लिश किया गया है 26 जनवरी 1950 को और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ है आर हरि कुमार। नेक्स्ट है, what is the air exercise between India and USA? तो इंडिया और यूएसए के बीच के एयर एक्सरसाइज को कहा जाता है यहाँ पे कोप इंडिया, ठीक है। इसके साथ स्लिनेक्स कहाँ का है? इंडिया और श्रीलंका के बीच का एक्सरसाइज है स्लिनेक्स। तो आगे ये क्वेश्चन है ऑलरेडी, हाँ ये देखिए स्लिनेक्स कहाँ का एक्सरसाइज है, तो ये इंडिया और श्रीलंका के बीच का मिलिट्री एक्सरसाइज है। Next question, Basohli painting has got GI tag of which state? तो बसोहली पेंटिंग जो है इसका जीआई टैग किसे दिया गया है, किस स्टेट को? तो इसे दिया गया है जम्मू का GI tag. Next question, which state topped the Indian Justice Report 2022? तो इंडियन जस्टिस रिपोर्ट 2022 को जीता है यहाँ पे कर्नाटका ने। नेक्स्ट है, Mircha rice has got GI tag of which state? तो मिर्चा राइस को जीआई टैग दिया गया है यहाँ पे बिहार स्टेट को। नेक्स्ट है, which country president has awarded Poland's highest honour? तो पोलैंड का हाईएस्ट ऑनर जो है ये दिया गया है यूक्रेन के प्रेसिडेंट जो कि हैं Volodymyr Zelensky. Next question, who has become first female umpire in ICC men T twenty cricket? Again यहाँ पे ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। तो पहली female umpire of ICC men T twenty cricket की बन गई हैं किम कॉटन। अगला क्वेश्चन देखिए, which state has got GI tag for wood carving? तो वुड कार्विंग के लिए यहाँ पे जीआई टैग दिया गया है किसे? ये दिया गया है लद्दाख को। तो गाइस अगर आपको इस सेम कंटेंट का अगर आपको हिंदी वर्जन भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। तो इसके बाद अगर आपको चाहिए तो हम यहाँ पे वीडियो अपलोड करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, who has been awarded with International Prize of Statistics? तो इंटरनेशनल प्राइज ऑफ स्टैटिस्टिक्स यहाँ पे दिया गया है सी आर राव को। अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become fastest to score 6000 run in IPL? तो आईपीएल में सिक्स थाउजेंड रन बनाने वाले कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं David Warner, fastest six thousand. Next question, Baisakhi Mahotsav is to be held in, तो बैसाखी महोत्सव जो है ये कहाँ हो रहा है? जम्मू कश्मीर में हो रहा है, टू सेलिब्रेट डोगरा कल्चर। ठीक है, तो ये बैसाखी महोत्सव है। एक्चुअल में बैसाखी जो है ये पंजाब की फेस्टिवल है, तो आपको यहाँ पे बैसाखी अगर महोत्सव पूछा जाता है तो ये जम्मू कश्मीर आपको आंसर देना है। नेक्स्ट है, which country has ranked least free country in a Freedom House Index. तो फ्रीडम हाउस इंडेक्स में लीस्ट फ्री कंट्री का दर्जा दिया गया है यहाँ पे टिबेट को। अगला question, which party has got tag of national party by Election Commission of India. तो इलेक्शन कमीशन ने किस पार्टी को जो है यहाँ पे नेशनल पार्टी घोषित कर दिया है? तो ये घोषित किया गया है आम आदमी पार्टी को। तो एक मिनट, इसको हम यहाँ ड्रैग, हाँ तो देखिए, तो इलेक्शन कमीशन की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, ये दिया गया है आम आदमी पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा, बट हम बात कर रहे हैं यहाँ पे ईसीआई की। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इसे फॉर्म किया गया है 1950 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली और इसके करंट एग्जीक्यूटिव जो हैं ये है राजीव कुमार। अगला question, Gond painting है received GI tag of which state. तो गोंड पेंटिंग को यहाँ पे जीआई टैग दिया गया है मध्य प्रदेश का। Next question, which state has got GI tag for wood carving. तो वुड कार्विंग के लिए जीआई टैग दिया गया है यहाँ पे लद्दाख को। नेक्स्ट है, what is India's rank in most criminal countries index. तो इंडिया का rank in most criminal countries index में यहाँ पे रहा है 77। Next question, a book titled Courting India is written by. तो कोर्टिंग इंडिया ये बुक किसने लिखी है? तो ये लिखी है यहाँ पे नंदिनी दास ने। तो गाइज हमने जो Jan se June यानी कि जो प्रीवियस 6 मंथ्स हैं इसके जितने भी Current Affairs रिलेटेड, जैसे कि इंडेक्स हो गया, गेम्स हो गए, ठीक है, इसके बाद मिलिट्री एक्सरसाइजेज हो गए, फेस्टिवल हो गया, monthly current affairs, awards, books, है ना। तो इस तरीके से हमने सारे जितने भी न्यूज़ में ये सारे थे, हमने सबके अलग-अलग से वीडियो जो है अपलोड किए हुए हैं चैनल पे। तो आपको इसका सबका लिंक जो है यहाँ पे मिल जाएगा आई बटन पे, और साथ में डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो वहाँ से जाके आप डेफिनेटली ये सारे देख लीजिए वीडियोस, क्योंकि इसमें से पक्का आपके एक एक दो दो क्वेश्चंस तो आने ही वाले हैं। तो यहाँ से आपका मैक्सिमम कवर हो जाएगा सारा क्वेश्चंस, क्योंकि Current Affairs में जो भी होता है वही आता है एग्जाम में। तो आपको ये सारा जो है कवर कर लेना है, ठीक है। तो लिंक यहाँ पे है, क्लिक करके देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, Baisakhi is a festival celebrated in, तो बैसाखी कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है पंजाब और हरियाणा दोनों में, ठीक है। अगला question, Bohag Bihu is a festival celebrated in, तो बोहाग बिहू ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है असम में। तो बिहू जो है असम का फेस्टिवल है, आपको पता है। नेक्स्ट है Cheiraoba Lunar is a festival celebrated in, तो चियोबा लुनार फेस्टिवल मणिपुर में सेलिब्रेट किया जाता है। Next, who has been crowned Femina Miss India 2023, very important question. तो फेमिना मिस इंडिया 2023 का दर्जा यहाँ पे मतलब जीता है किसने? ये जीता है नंदिनी दास ने, ठीक है। अगला question, who has been awarded with Malcolm Adiseshiah award, तो मैलकॉम आदिशेषैया अवार्ड यहाँ पे दिया गया है उत्सा पटनायक को। नेक्स्ट है PM Modi to inaugurate first global Buddhist summit in, तो पहला ग्लोबल बुद्धिस्ट समिट जो है ये इनॉग्रेट किया जाने वाला है कहाँ पे बाई पीएम मोदी, तो ये होने वाला है इन न्यू दिल्ली। अगला क्वेश्चन देखिए, where is under twenty FIFA world cup going to be hosted, तो अंडर ट्वेंटी फीफा वर्ल्ड कप होने वाला है अर्जेंटीना में। नेक्स्ट है Cumbum grapes has got GI tag of which state, तो कम्बम ग्रेप जो है इसका जीआई टैग दिया गया है तमिलनाडु स्टेट को। Next, ISRO has launched Singapore satellite dash on April 22, used for various applications like urban planning, maritime security and disaster management. तो इसरो ने सिंगापुर का एक सैटेलाइट को यहाँ पे लॉन्च किया है, तो उसका नाम क्या है यहाँ पे आपको ये बताना है, ठीक है। तो इसका नाम है यहाँ पे टेलियोस 2। अगला question, Hun Thadou cultural festival was held at, तो हुन थडाओ कल्चरल फेस्टिवल जो है ये हेल्ड किया गया था मणिपुर में। तो गाइज मणिपुर से बहुत सारे फेस्टिवल्स हैं, तो वहाँ से आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सारे मणिपुर के जितने भी Current Affairs में फेस्टिवल हैं उनको आप पढ़ लीजिएगा। अच्छा, हम एक काम करते हैं, आपको इसका जो मणिपुर का एक प्रॉपर जितने भी फेस्टिवल्स हैं आपको हम शॉर्ट्स में प्रोवाइड कर देंगे, तो वहाँ से जाके आप सारे को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has received Germany's grand cross of order of merit, तो जर्मनी का ग्रैंड क्रॉस ऑफ ऑर्डर दिया गया है एंजेला मेर्केल को। अगला question, who is going to receive Lata Mangeshkar award, तो लता मंगेशकर अवार्ड यहाँ पे दिया जाने वाला है आशा भोसले को। नेक्स्ट है, who has become the first women IAF to receive gallantry award, तो first women IAF to receive gallantry award बन जाती हैं यहाँ पे दीपिका मिश्रा। नेक्स्ट है, India ranked which position in global unicorn index, तो इंडिया का रैंक ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स में रहा है third. Next, Star Sports signed whom as their brand ambassador, तो स्टार स्पोर्ट्स ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है यहाँ पे ऋषभ पंत को।
नेक्स्ट है World Earth Day is observed on, तो वर्ल्ड अर्थ डे जो है ऑब्जर्व किया जाता है ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको इसका थीम बहुत अच्छे से याद रखना है, invest in our planet. Next है what is the name of operation carried by Indian ships and aircraft to bring back Indian citizen from Sudan. ठीक है, तो सूडान में कुछ क्लैशेज हो गए थे, लड़ाई झगड़ा चल रहा था वहाँ पे, तो उस टाइम वहाँ पे जितने भी इंडियंस फंसे थे उनको वापस लाने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने एक ऑपरेशन चलाया था जिसका नाम इन्होंने रखा था क्या, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन कावेरी। ठीक है, तो ऑपरेशन गंगा क्या है? ऑपरेशन गंगा जो यूक्रेन में फंसे थे लोग due to Russia Ukraine war, तो उनको लाने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाई गई थी। I hope आपको क्लियर है। नेक्स्ट है which national park has banned the use of single use plastic. तो देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आपसे पूछा जा सकता है यहाँ पे, जिसका आंसर क्या है, वन विहार नेशनल पार्क। तो अगर आपसे पूछा जाए कि वन विहार नेशनल पार्क किस स्टेट में है, ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं जो Current Affairs में है उनसे रिलेटेड। तो ये रिले-, यहाँ पे सिचुएटेड है भोपाल यानी कि मध्य प्रदेश में। I hope आपको क्लियर है अभी। Next, who has won Barcelona title 2023? तो बार्सिलोना टाइटल यहाँ पे जीता है कार्लोस अल्कराज ने। Next question, Khongjom day is observed on twenty third April in, तो खोंगजोम डे कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? अगेन ये मणिपुर में होता है। नेक्स्ट है national Panchayati Raj day is observed on, तो नेशनल पंचायती राज डे होता है ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को। ठीक है, next, prime minister Narendra Modi flagged off country's first water metro project. तो ये ऑलरेडी शुरू भी कर दिया गया है। ठीक है, तो इंडिया का फर्स्ट वाटर मेट्रो, देखिए इस तरीके से कुछ दिखता है ये पानी में आपको ऐसे मेट्रो, तो ये चलाया गया था इन कोची। तो कोची कहाँ पे है? केरला में है। Next, Man Madurai received GI tag of which state? तो मन मदुरई पॉटरी आप कह सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये पॉट्स, तो इसे जीआई टैग मिला है कहाँ का? तो ये दिया गया है तमिलनाडु का जीआई टैग। अगला question, who is going to receive Billboard's first Latin women of the year award? तो Billboard's first Latin women of the year award दिया जाने वाला है शकीरा को। नेक्स्ट है Sinthan snow festival to take place in, तो सिंथान स्नो फेस्टिवल कहाँ पे किया गया? तो ये किया गया है जम्मू कश्मीर में। Next, who has been awarded with Australia's highest civilian honour? तो ऑस्ट्रेलिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर जो है ये मिला है रतन टाटा को। इसके अलावा इन्हें और भी दूसरी कंट्रीज़ के हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिए गए हैं, आप उनको भी पढ़ लीजिए, क्योंकि आपसे अगर पूछा जाए कि which of the following Highest civilian honour are received by Ratan Tata, तो आपको वो पता होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे हम लिख लेते हैं जल्दी जल्दी। तो इन्हें मिला है उरुग्वे का, ठीक है। इसके बाद इन्हें 2004 में ये दिया गया था। इसके बाद है सिंगापुर का दिया गया है इन्हें, ये दिया गया था 2008 में। इसके बाद इटली का दिया गया है इन्हें हाईएस्ट ऑनर, ये दिया गया था 2009 में। जापान का यहाँ पे दिया गया था इन्हें 2012 में, और फ्रांस का दिया गया था यहाँ पे 2016 में। इसके बाद अभी इन्हें दिया गया है ऑस्ट्रेलिया का इस ईयर, ठीक है, 2023 में। तो ये है different highest civilian honour given to Ratan Tata. तो आपको ये सारे अच्छे से याद रख लेने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, collective spirit concrete action is a book released by, तो ये बुक यहाँ पे रिलीज़ की है किसने? शेखर वेम्पाटी ने। तो इन्होंने जो हंड्रेड एपिसोड था मन की बात का, उस टाइम इन्होंने इसे लॉन्च किया। Next, who was awarded with best actor leading role in sixty eighth Filmfare award. ये यहाँ पे पिक्चर रॉन्ग आ गई है। Sixty eighth Filmfare award में बेस्ट एक्टर का यहाँ पे मिला है अवार्ड राजकुमार राव को फॉर his movie Badhaai Do. Next, who has been appointed as M D C E O of B S E, तो बी एस ई के एम डी सी ई ओ यहाँ पे बनाए गए हैं Sundararaman Ramamurthy. Next, who won the I C C women T twenty world cup trophy, तो women I C C T twenty world cup trophy जीता है यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ने। तो ये होस्ट किया गया था इन साउथ अफ्रीका और रनर अप भी यहाँ पे रही है साउथ अफ्रीका। तो इसलिए ऐसे याद रखिएगा, जहाँ पे हुआ है वही सेकंड आया है, ठीक है। इसके बाद जो ऑस्ट्रेलिया है इसने सिक्स्थ टाइम इसे जीता है और सेकेंड रनर अप यानी कि थर्ड पोजीशन पे रही थी न्यूजीलैंड। तो इस तरीके से आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, who became the principal director general of P I B, तो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो जो है उसके डायरेक्टर बन गए हैं यहाँ पे Rajesh Malhotra. Next, who has been sworn as president of Nigeria, तो नाइजीरिया के प्रेसिडेंट बन गए हैं बोला तिनुबू। अगला question, who has taken charge as vice chief of army staff, तो vice chief of army staff बन गए हैं Suchindra Kumar. Next, which state has won the wild life conservation award, तो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड यहाँ पे जीता है आलिया मीर ने। स्टेट नहीं है ये, ठीक है, हु होगा यहाँ पे, who has won the wild life conservation award. तो ये जो है कश्मीर से हैं। Next, exhibition on international year of millets organised in, तो 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स का दर-, दर्जा यहाँ पे दिया गया है। तो इसका एक एग्जीबिशन लगाया गया था, तो ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था? ये गोवा में यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था। तो अब हम बात कर लेते हैं गोवा की। इसका कैपिटल है पणजी, लार्जेस्ट सिटी यहाँ की है वास्को डी गामा, सीएम है प्रमोद सावंत और गवर्नर है यहाँ के श्रीधरन पिल्लई।
Next, Asia's largest helicopter factory opened in, तो एशिया का सबसे लार्जेस्ट हेलीकॉप्टर फैक्ट्री, ठीक है, ये ओपन किया गया है तुमकुरु कर्नाटका में। अगला, Shini Maitri is exercise between India and, तो शिनी मैत्री जो है जापान और इंडिया के बीच की एक्सरसाइज है। इसके अलावा इंडिया और जापान के बीच में एक और जॉइंट आर्मी एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है धर्मा गार्जियन। अगला question, world wild life day is proclaimed on, तो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे होता है ऑन मार्च थर्ड। इसका थीम था partnerships for wild life conservation. अगला question, India's installed first bamboo barrier in, तो इंडिया ने अपना पहला बैम्बू बैरियर कहाँ पे इंस्टॉल किया है? तो ये इंस्टॉल किया गया है महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है, which state won the Santosh trophy, तो यहाँ पे संतोष ट्रॉफी को जीता है कर्नाटका ने। तो संतोष ट्रॉफी जो है इसे यहाँ पे विन किया है कर्नाटका ने, किसे हराकर, यानी कि रनर अप कौन रही है? तो रनर अप यहाँ पे रही है मेघालय, ठीक है। तो ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था? ये ऑर्गेनाइज किया गया था King Fahd stadium Saudi Arabia में, ठीक है। तो रियाद सऊदी अरेबिया में इसे होस्ट किया गया था। Next, who wrote the book Indian vaccine story, तो इंडियन वैक्सीन स्टोरी यहाँ पे ये बुक लिखी है किसने? ये लिखी है सज्जन सिंह यादव ने। Next, international women's day is celebrated on, तो इंटरनेशनल वुमेन डे जो है very very important question, March eighth को सेलिब्रेट किया जाता है और इस बार का इसका थीम था एम्ब्रेस इक्विटी। इस थीम को पूछने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है एग्जाम में। Next, who took charge as new controller general of accounts, तो new controller general of accounts यहाँ पे बन गए हैं कौन? एस एस दुबे। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next, who wrote the book Indian struggle for independence Gandhian era, तो ये बुक को लिखा है पी ज्योतिर्मणि ने। अगला question, Fringex is a military exercise between India and, very easy, नाम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए, फ्रांस एंड इंडिया। तो इंडिया और फ्रांस के बीच का मिलिट्री एक्सरसाइज है ये, ठीक है, फ्रिंजेक्स। बात करें फ्रांस की, कैपिटल है पेरिस, प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रॉन और यहाँ के पीएम है Elizabeth Borne. Next, who has won the professional photographer of the year award, तो ये जीता है शशि कुमार रामचंद्रन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won life time achievement award at national photography award, तो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड यहाँ पे दिया गया है शिप्रा दास को। Next, who has sworn as thirteenth CM of Meghalaya, तो मेघालय के तेरहवें सीएम बन गए हैं यहाँ पे मानिक, सॉरी यहाँ बन गए हैं कोनराड सांगमा। मेघालय का कैपिटल क्या है? यह है शिलोंग। अगला question, Bumchu festival is celebrated in, तो बुमचू फेस्टिवल जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है सिक्किम में। नेक्स्ट है who is the PM of Australia, तो ऑस्ट्रेलिया के पीएम हैं एंथनी एल्बनीस। तो ये जो है इंडिया के दौरे में आए हुए थे, तो ये न्यूज़ में थे। तो इस तरीके से अगर आपसे इनडायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन को यहाँ पे इंक्लूड किया है। अगला है Yaoshang festival is celebrated in, तो योशांग जो है मणिपुर का होली होता है, ठीक है। Next, who has been elected as Nepal's president, तो नेपाल के नए प्रेसिडेंट बन गए हैं यहाँ पे पुष्प कुमार दहल, ठीक है। यहाँ पे बी ऑप्शन कर लीजिएगा, पुष्प कुमार दहल बन गए हैं नेपाल के president. Next, who is the PM of Japan, तो ये सारे लोग जापान के जो प्रेसिडेंट पीएम हैं ये सब जो हैं न्यूज़ में थे, इसलिए हम इनको यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो किशिदा फ्यूमियो जो हैं ये हैं PM of Japan. Next, which IIT has discovered a new antibacterial molecule that could help fight against drug resistant infection, तो किस आईआईटी ने ये डेवलप किया है? ये डेवलप किया है आईआईटी रुड़की ने। अगला क्वेश्चन देखिए, PM Modi has inaugurated world's longest railway platform in, तो वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म जो है कर्नाटका के हुबली धारवाड़ में इनॉग्रेट किया गया है। तो ये 1507 मीटर का लॉन्ग है। Next, Nitin Gadkari inaugurated first methanol run buses in, तो नितिन गडकरी जो हैं इन्होंने फर्स्ट मिथेनॉल रन बसेस कहाँ पे इनॉग्रेट किया? तो इन्होंने इसे कर्नाटका में इनॉग्रेट किया, बेंगलुरु में, ठीक है। तो बात करें कर्नाटका की, तो ये नहीं है अभी इनके सीएम, ये है सिद्धरामैया। अभी अभी ये चेंज हो चुके हैं, ठीक है, तो चेंज कर लीजिएगा, सिद्धरामैया बन गए हैं यहाँ के सीएम। कैपिटल है बेंगलोर, गवर्नर है यहाँ पे थावरचंद गहलोत। नेक्स्ट है task force report is released by, तो टास्क फोर्स रिपोर्ट कौन रिलीज़ करता है? तो ये रिलीज़ करता है नीति आयोग। तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली ऐसे ही पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस चीज़ के बारे में बात की गई थी, आपको बस ये वाला क्वेश्चन अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट है Attukal Pongal is a festival celebrated in, तो अटुकल पोंगल कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? ये केरला का फेस्टिवल है। Next, freedom shield is a joint military exercise between, तो फ्रीडम शील्ड जो है ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है between US and South Korea. अगला question, Aralam wild sanctuary is located in, तो अरालाम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये लोकेटेड है केरला में। Next, who has been appointed as chairperson of PFRDA, तो पीएफआरडीए के चेयरपर्सन बन गए हैं दीपक मोहंती। बात करें पीएफआरडीए की, इस्टेब्लिश किया गया था 2003 में, इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली। अगला question, which country participated in joint exercise named bold Kurukshetra, तो बोल्ड कुरुक्षेत्र है ना, इसमें पार्टिसिपेट करने वाली कंट्री कौन है? तो ये है इंडिया एंड सिंगापुर।
अगला question, Jio Cinema signed whom as their brand ambassador. तो जियो सिनेमा ने इनमें से किन्हें अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? देखिए ऑप्शंस। तो सूर्य कुमार यादव को बनाया गया है यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट है Phool Dei is a festival celebrated in, तो फूल देई फेस्टिवल जो है ये होता है उत्तराखंड में। अगला, which airport has been ranked best airport in South Asia. तो बेस्ट एयरपोर्ट का दर्जा यहाँ पे दिया गया है इन साउथ एशिया, ठीक है, आपको ये बात याद रखनी है। साउथ एशिया में इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि दिल्ली का एयरपोर्ट है, इसे दिया गया है बेस्ट एयरपोर्ट का रैंक। और पूरे वर्ल्ड में जो है सिंगापुर का चंगी एयरपोर्ट जो है इसे दिया गया है बेस्ट एयरपोर्ट, ठीक है। Next, who has been conferred with governor of the year award. तो governor of the year award यहाँ दिया गया है शक्तिकांत दास को। तो ये कौन है? हमारे प्रेजेंट आरबीआई के गवर्नर हैं। अगला question, who has been appointed as CEO and MD of TCS. तो टीसीएस के एमडी सीईओ बन गए हैं कौन? के कृतिवासन। अगला क्वेश्चन है, Bipin Rawat the man behind uniform is a book written by. तो Bipin Rawat the man behind uniform ये बुक लिखा है किसने? रचना बिष्ट ने। अगला क्वेश्चन है, international labour day is observed on. तो इंटरनेशनल लेबर डे जो है ऑब्जर्व किया जाता है मई फर्स्ट को, और इसी दिन ऑब्जर्व किया जाता है Gujarat day and Maharashtra day. Next, what is India's rank in world press freedom index. तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया का रैंक है 161। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला question, who won the prestigious Leipzig book prize award. तो लेपिजिग बुक प्राइज अवार्ड यहाँ पे जीता है मारिया स्टेपानोवा ने। अगला क्वेश्चन है आपका, world press freedom day is observed on. तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे जो है ये ऑब्जर्व किया जाता है मई थर्ड को। तो गाइज आई होप आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ अभी अभी आप लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, और अगर अभी, अभी तक आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है। तो और क्वेश्चंस हैं कुछ, हम जल्दी जल्दी उनको कवर कर लेते हैं। सारे क्वेश्चंस को कवर कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है पूरा जो भी यहाँ पे हमने इंक्लूड किया है। आई होप आपको समझ में आ रहा है कि सारे जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, who has become eleventh women to achieve international master title. तो international master title eleventh women कौन बन गई हैं जीतने वाली? तो ये बन गई हैं वंतिका अग्रवाल। अगला क्वेश्चन है, who has become president of World Bank. Very very important question. तो वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट बन गए हैं अजय बंगा। बात करें वर्ल्ड बैंक की, एस्टैब्लिश किया गया है 1944 में, हेडक्वार्टर है इसका Washington DC. Next question, Giga Chat is chat GPT released by which country. तो गीगा चैट जो है ये किस कंट्री का चैट जीपीटी है? तो ये रशिया के द्वारा रिलीज़ किया गया था, ठीक है, गीगा चैट।
और बार्ड किसकी है? बार्ड क्या आप जानते हैं? बार्ड भी एक जीपीटी है, तो ये गूगल की है, ठीक है। तो गूगल की चैट जीपीटी जो है ये बार्ड है। अगला क्वेश्चन देखिए, who has won Doha Diamond League? Again very very important question. Doha Diamond League जीता है यहाँ पे नीरज चोपड़ा ने। अगला question, my life as comrade is a book written by, तो my life as a comrade book लिखा गया है के के शैलजा के द्वारा। अगला question, a new border name dash between India and Bangladesh has been inaugurated in Bholaganj. ठीक है, तो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में एक नया बॉर्डर का नाम रखा गया है, तो आपको उसका नाम बताना है। तो ये रखा गया है हार्ट। ठीक है, तो हार्ट जो है इंडिया और बांग्लादेश का बॉर्डर का नाम रखा गया है। बात करें बांग्लादेश की, ये एक कंट्री है साउथ एशिया में, कैपिटल है ढाका और करेंसी है यहाँ की टाका। अगला question, a severe cyclonic storm hit the eastern India coast and Myanmar was named. तो एक साइक्लोन अभी अभी आई थी, ठीक है, तो उसका नाम क्या रखा गया था? ये इंडिया में और म्यांमार में देखी गई थी, तो इसका नाम रखा गया था Mocha. Next, made in India 75 years of business and enterprise is a book written by, तो ये बुक जो है अमिताभ कांत के द्वारा रिलीज़ की गई है। तो कौन है अमिताभ कांत? तो ये हमारे जी ट्वेंटी के शेरपा रहे हैं। Next question, who has won the Miami F one Grand Prix? तो Miami F one Grand Prix को जीता है मैक्स वर्स्टैपन ने। नेक्स्ट है, who among the following has won Pulitzer Prize? तो पुलित्जर प्राइज़ यहाँ पे जीता है डेविड कॉपरफील्ड और उसके साथ साथ हरनाज दियाज ने। तो आंसर हो जाएगा both 1 and 2। I hope आपको समझ में आ रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए, ASEAN summit has been started, तो होस्ट कंट्री is, तो एशियान समिट कहाँ पे होस्ट किया जा रहा है? तो ये इंडोनेशिया में होस्ट किया जा रहा है। बात करें एशियान की, इसका फुल फॉर्म है association of South East Asian Nations. Theme है इसका एपिसेंटर ऑफ ग्रोथ। प्रेसिडेंट है जोको विडोदो। मोटो है one vision one identity one community. Headquarter है इसका इंडोनेशिया जकार्ता में। अगला question, who has become new CEO of Twitter? तो ट्विटर की न्यू सीईओ बन गई हैं यहाँ पे लिंडा याकारिनो। अगला क्वेश्चन, मोनलाम चेनमो फेस्टिवल कहाँ पे होता है? तो ये होता है कहाँ पे? लेह में। अगला question, my life in a design book लिखी है किसने? ये लिखी गई है बाई गौरी खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Duroflex announces whom as their brand ambassador. तो ड्यूरोफ्लेक्स के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं विराट कोहली। नेक्स्ट, तो न्यू सीएम ऑफ कर्नाटका कौन है? ऑलरेडी मैंने बता दिया है आपको, सिद्धरामैया बन गए हैं न्यू सीएम ऑफ कर्नाटका। अगला क्वेश्चन है, तो न्यू यूनियन लॉ मिनिस्टर ये कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं अर्जुन राज मेघवाल। अगला question, who has been conferred with France highest civilian award? तो फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया गया है एन चंद्रशेखरन शेखरन को।
तो ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है ना, ऑपरेशन मोचा। ओके ओके, यहाँ पे साइक्लोन का नाम नहीं पूछा जा रहा है, आपसे ऑपरेशन पूछा जा रहा है। देखिए क्वेश्चन देखिए, Indian government has launched new operation to assist Myanmar which has been devoted by cyclone Mocha. The name of operation is. तो जो वहाँ के लोग फंसे थे ड्यू टू साइक्लोन म्यांमार में, तो उनको बचाने के लिए गवर्नमेंट ने कौन सा ऑपरेशन चलाया, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो ये ऑपरेशन करुणा चलाई गई थी, ठीक है। तो म्यांमार की बात करें तो देखिए कैपिटल है इसका नैपिडो, करेंसी है क्यात, का लैंग्वेज है बुर्मीसी और प्रेसिडेंट है मिंत सू, ठीक है। The golden years book written by, तो द गोल्डन ईयर बुक लिखी गई है by Ruskin Bond. Next, Al Muhaid Al Hindi naval exercise कहाँ की है, किसके बीच की है? तो ये जो है नेवल एक्सरसाइज है between India and Saudi Arabia. अगला question, which country is going to host Quad leader summit? तो क्वाड लीडर समिट यहाँ पे होस्ट करने वाला है कौन? इंडिया होस्ट करने वाला है क्वाड लीडर समिट को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is India's rank in Hanke's annual misery index? तो इंडिया का rank in Hanke's misery index में है कितना? 103। Next, who has won international Booker prize? तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ जीता है यहाँ पे जॉर्जी गोस्पोडिनोव ने। तो इनकी, सॉरी ये इधर चला गया है, टाइम शेल्टर इस नॉवल के लिए इन्हें ये दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, तो गाइज हम थोड़ा और स्पीड करते हैं वीडियो को क्योंकि ऐसे में बहुत लेंदी हो रहा है, तो हम जल्दी जल्दी सिर्फ कवर करते हैं सारे क्वेश्चंस को। तो देखिए ब्रांड एम्बेसडर ऑफ त्रिपुरा कौन बन गए हैं? तो त्रिपुरा टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं कौन? सौरव गांगुली। नेक्स्ट है Bhoto Jatra is festival of which country? तो भोटो जात्रा फेस्टिवल है कहाँ का? नेपाल का। नेक्स्ट है who has been appointed as central vigilance commissioner? तो ये बन गए हैं कौन? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। नेक्स्ट है who has become new minister of earth sciences? तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के न्यू मिनिस्टर बन गए हैं किरण रिजिजू। अगला question, what is placed next to seat of Lok Sabha speaker at the time of inauguration of newly constructed parliament? तो जब न्यूली पार्लियामेंट कंस्ट्रक्ट किया गया है उस टाइम पे लोकसभा स्पीकर के बगल में क्या रखा गया बाई नरेंद्र मोदी? तो ये रखा गया है यहाँ पे सेंगोल। अगला question, who has become new tennis ambassador of Star Sports? तो ये बन गई हैं सानिया मिर्ज़ा। अगला क्वेश्चन देखिए, first state to bring digital health card for children कौन बन जाती है? तो ये बन जाती है उत्तर प्रदेश।
अगला question, Samudra Shakti is a naval exercise between, तो ये इंडिया और इंडोनेशिया का नेवल एक्सरसाइज है। अगला है where has PM Modi unveil the statue of Mahatma Gandhi? तो महात्मा गांधी की स्टैचू कहाँ पे अनवील की गई? हिरोशिमा में by PM. Next, collective spirit concrete action book किसने लिखी है? ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। अगला क्वेश्चन देखिए, in which stadium final match of IPL played? तो आईपीएल का फाइनल मैच जो है नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया था, जो कि अहमदाबाद में है, ठीक है, गुजरात में। अगला question, who won the IPL title 2023? तो ये जीता है चेन्नई सुपर किंग्स ने। तो इसकी, इनकी ये जो है फिफ्थ टाइटल थी। और यहाँ पे रनर अप कौन रहे थे? तो गुजरात टाइटंस जो है यहाँ पे रनर अप रही थी। तो हमने आईपीएल का फुल वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है चैनल में, आपको उसका लिंक यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has become the first wicket keeper to reach 200 dismissal? तो ये बन जाते हैं एम एस धोनी। अगला question, what is India's place in world happiness index? तो इंडिया का रैंक है यहाँ पे 126। टॉप किया है फिनलैंड ने, डेनमार्क, फिर ये आयरलैंड, ठीक है, ये इस तरीके से है 1 2 3। नेक्स्ट है who has won the men's double title in tennis? तो मेंस डबल टाइटल्स जीता है यहाँ पे रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडेन बोथ ने। अगला question, who has been conferred with Sangeet Kalanidhi award? तो ये दिया गया है यहाँ पे जयश्री को। तो एक ये रिनाउंड कार्नाटिक वोकलिस्ट और म्यूजिशियन है। नेक्स्ट है who has won Saudi Arabian Grand Prix? तो ये जीता है सर्जियो पेरेज ने। अगला question, where will be Olympics 2024 held? तो 2024 में ओलंपिक्स होने वाला है पेरिस में। अगला क्वेश्चन है which state top the global terrorism index? ठीक है, तो ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स में अफगानिस्तान ने टॉप किया है। इंडिया की यहाँ पे रैंक रही थी thirteenth. Next question, world water day is observed on? तो वर्ल्ड वाटर डे जो है ट्वेंटी सेकेंड मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। इस बार का इसका थीम था एक्सेलरेटिंग चेंज। नेक्स्ट है, तो हमने ये भी डिस्कस कर लिया ऑलरेडी, हेल्थ बिल पास करने वाली, ओके हेल्थ बिल की बात की जा रही है। हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा हेल्थ कार्ड फॉर चिल्ड्रन, वो कौन थी? यूपी थी। तो ये health bill, right to health bill जो है ये किसने पास किया है? राजस्थान ने किया है। नेक्स्ट है who has been appointed in order of Australia for distinguished service? ठीक है, तो ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे रतन टाटा को दिया गया है, हमने अभी पढ़ चुका है ऑलरेडी। नेक्स्ट है Abel prize is given in the field of, तो एबल प्राइज जो है ये दिया जाता है in the field of maths, और इस बार ये दिया गया है लुइस कैफरेली को।
नेक्स्ट है Ghode Jatra is a festival celebrated in which country? तो ये नेपाल की फेस्टिवल है। नेक्स्ट है इंडिया का रैंक इन पासपोर्ट इंडेक्स कितना है? तो इंडिया का रैंक है यहाँ पे 144। अगला क्वेश्चन है Konkan is a maritime exercise between India and, तो इंडिया और यूके के बीच की ये मिलिट्री एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है war and women is a book written by, तो वॉर एंड वुमेन जो है ये बुक लिखी गई है by M A Hasan. Next है who has been conferred with Assam's highest civilian honour, तो असम का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर यहाँ पे दिया गया है तापे साइकिया को। नेक्स्ट है Texas University conferred lifetime achievement award to, तो ये जो है दिया गया है नवीन जिंदल को, थोड़ा यहाँ ऑप्शन गलत है, नवीन जिंदल को दिया गया है lifetime achievement award of Texas University, ठीक है। Who has been sworn as president of Brazil, तो ब्राज़ील के जो प्रेसिडेंट हैं ये बन गए हैं लूला डा सिल्वा। ब्राज़ील का कैपिटल है ब्रासीलिया, करेंसी है रियाल। अगला question, who has been appointed as chairman of railway board, तो रेलवे बोर्ड के चेयरमैन यहाँ पे बन गए हैं कौन? Anil Kumar Lahoti. Next question, Indian, India's first under water metro, ठीक है, तो अंडर वाटर मेट्रो की बात की जा रही है, ठीक है। तो हमने देखा मेट्रो इन वाटर देखा हमने, वो कहाँ पे था? कोची में था। ये first under water, water metro बनाई जा रही है कहाँ पे? ये कोलकाता में बनाई जा रही है under Hooghly river. Next, DRDO celebrated sixty fifth foundation day on, तो ये इन्होंने फर्स्ट जनवरी को सेलिब्रेट किया। नेक्स्ट है Siyom bridge was inaugurated in which state, तो सियोम ब्रिज जो है अरुणाचल प्रदेश में ये इनॉग्रेट किया गया है। नेक्स्ट है PM Modi to launch world's first longest cruise Ganga Vilas from Varanasi to, तो ऑलरेडी जो है ये लॉन्च की गई थी Ganga Vilas from Varanasi to Dibrugarh. Next है first ever national genome editing and training centre is inaugurated in, तो फर्स्ट जीनोम एडिटिंग सेंटर जो है मोहाली पंजाब में इनॉग्रेट की गई। नेक्स्ट है a 120 feet tall statue of polo player is inaugurated in, तो इसे इनॉग्रेट किया गया है कहाँ पे? तो गाइज मैंने ये क्वेश्चन आपको बहुत बार बताया है, तो मैं आपको इसका आंसर फिलहाल नहीं बता रही हूँ, आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है, क्योंकि मैंने ये वाला क्वेश्चन का आंसर बहुत टाइम्स बताया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, world's first palm leaf manuscript museum is inaugurated in, तो वर्ल्ड का पहला पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट म्यूजियम जो है तिरुवनंतपुरम केरला में इनॉग्रेट किया गया। नेक्स्ट है Emoinu Iratpa festival is celebrated in which state, तो इमोइनु इरात्पा फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है मणिपुर में। नेक्स्ट है election commission has appointed whom as the Bihar state icon, तो बिहार का स्टेट आइकन दिया गया है किन्हें? मैथिली ठाकुर को। अगला question, Who is going to host Voice of Global South Summit? तो Voice of Global South Summit को तो इसे होस्ट किया है इंडिया ने। तो इसका थीम था unity of voice, unity of purpose. The 2023 men FIH hockey World Cup will be hosted by, तो FIH hockey World Cup कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था कहाँ पे? उड़ीसा में। तो इसका जो मैस्कॉट है Ollie the olive ridley turtle था। अगला question, Kharchi Puja is celebrated in, तो खर्ची पूजा होता है त्रिपुरा में। Next, which country has honoured PM Narendra Modi with highest order of Nile? तो ये दिया गया है इजिप्ट का highest honour to PM Modi. Next, who has been awarded with first Kala Kranti lifetime achievement award? तो first Kala Kranti lifetime achievement award दिया गया है पी डी बॉल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Raw Hitman is a book written by, तो रॉ हिटमैन ये बुक लिखी है किसने? एस हुसैन जैदी ने। अगला क्वेश्चन है, what is India's rank in global competitiveness index? तो इंडिया का रैंक यहाँ पे रहा है 40। नेक्स्ट है, the Yoga Sutra for children is a book written by, तो ये बुक लिखी है किसने? ये बुक को लिखा है रूपा पाए ने। Next question, who has been appointed as central vigilance commissioner? Already हमने डिस्कस कर लिया, Praveen Kumar Srivastava. Who has won Monaco Grand Prix? तो मोनेको ग्रैंड प्रिक्स को जीता है मैक्स वर्स्टैपन ने। नेक्स्ट है, next very important question, who has been awarded with fifty seventh Jnanpith award? तो फिफ्टी सेवेंथ ज्ञानपीठ अवार्ड जो है ये यहाँ पे दिया गया है दामोदर मौजो को। अगला क्वेश्चन देखिए, what is India's rank in energy transition index? तो इंडिया का रैंक है यहाँ पे 67। तो गाइज मैंने आपको ऑलरेडी इन सबका एक्सप्लेनेशन जैसे मैंने बताया दिया हुआ है, तो आपको सबके लिंक यहाँ पे मिल जाएंगे। हम जो है सिर्फ समराइज़ कर रहे हैं टॉपिक को, मतलब जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उसका हम जस्ट एक वीडियो बना रहे हैं। आपको यहाँ पे एक्सप्लेनेशन अगर देते हैं तो ये वीडियो जो है 2-3 घंटे का बन जाएगा, तो इसलिए हम सिर्फ सिर्फ क्वेश्चंस को ही डिस्कस कर रहे हैं। तो I hope आप इसे समझ रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जी सेवन समिट कहाँ पे हेल्ड हुआ, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो ये हेल्ड किया गया था जापान में, तो जापान के हिरोशिमा में इसे हेल्ड किया गया। एडिशन था इसका फोर्टी नाइन्थ। नेक्स्ट है, who has become new vice chief of Indian Air Force? तो इंडियन एयरफोर्स के वाइस चीफ बन गए हैं कौन? आशुतोष दीक्षित। तो in which city India's first road tunnel under sea will be built? तो देखिए यहाँ पे अंडर सी की बात की जा रही है, फर्स्ट रोड टनल ये बनाया जाएगा मुंबई में। नेक्स्ट है, who has become new ministry of minister of ministry of earth sciences? Already हमने डिस्कस किया, किरण रिजिजू। अगला क्वेश्चन देखिए, who has won the football tournament English Premier League? तो इंग्लिश प्रीमियर लीग को जीता है मैनचेस्टर सिटी एफसी ने। अगला क्वेश्चन है, Ahmednagar in Maharashtra is renamed as, तो महाराष्ट्र में अहमदनगर है जिसका नाम रीनेम करके कर दिया गया है अहिल्या नगर।
नेक्स्ट है Hemis monastery festival is being celebrated in which state? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है लद्दाख में। Next, women kabaddi league will be organised in, तो वुमेन कबड्डी लीग जो है ये ऑलरेडी ऑर्गेनाइज की गई है कहाँ पे? दुबई में। अगला question, IIT to open its first overseas campus in which country? तो आईआईटी जो है अपना ओवरसीज़ यानी कि फॉरेन में अपनी एक कैंपस को खोल रही है, तो वो कहाँ पे खोलने वाली है? तो ये तंजानिया में खोलने वाली है। अगला क्वेश्चन है which airline has been named as environmental airline? तो ये दिया गया है एतिहाद एयरवेज को। अगला question, world environment day is observed on, तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे होता है जून फाइव को। इस बार का इसका थीम था बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन। अगला क्वेश्चन, अमृत काल की ओर is a book written by, तो ये बुक को लिखा है जेपी नड्डा जो कि बीजेपी के प्रेसिडेंट हैं। Next question, Ajay to Yogi Adityanath is a book written by, तो ये बुक को लिखा है शांतनु गुप्ता ने। नेक्स्ट है very very important question, which bank has become the first public sector bank in India to offer merchants the convenience of making UPI payments through RuPay credit card? ठीक है, तो क्रेडिट कार्ड के थ्रू जो है आप यूपीआई पेमेंट कर सकते हैं, तो ये फैसिलिटी दे रही है कौन? कैनरा बैंक दे रही है आपको ये फैसिलिटी। नेक्स्ट है Ekatha is a sixth edition of navy and commando exercise between India and, तो इंडिया और किसके बीच की ये नेवल एक्सरसाइज है? तो ये है इंडिया और मालदीव्स के बीच की एक्सरसाइज। नेक्स्ट है who has received New Zealand second highest honour, तो न्यूजीलैंड के सेकेंड हाईएस्ट ऑनर जो है ये दिया गया है जकिंडा आर्डर्न को। अगला क्वेश्चन, इंडिया का rank in production of crude steel, तो ये है second. Next question, who has been conferred with Suriname's highest civilian award, तो सूरीनाम का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया गया है हमारे प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू को। तो सूरीनाम क्या है? एक स्मॉल कंट्री है साउथ अमेरिका में, ठीक है, जिसका कैपिटल है पारामारिबो, ठीक है। Next question, who is the winner of F I H pro league, तो एफ आई एच प्रो लीग जो है इसकी विनर है India. Next question, world day against child labour is observed on, तो ये होता है जून ट्वेल्थ को। इसका थीम था इस बार का social justice for all and child labour. अगला question, who is the winner of French Open title, तो फ्रेंच ओपन टाइटल को जीता है ईगा स्वेतेक ने। नेक्स्ट है फ्रेंच ओपन टाइटल मैन किसने जीता है? तो ये जीता है नोवाक जोकोविक ने। अगला क्वेश्चन है who has won the FIFA under twenty world cup title, तो FIFA under twenty world cup title को यहाँ पे किसने जीता है? ये जीता है उरुग्वे ने।
नेक्स्ट है Surbiton trophy is given in the field of, तो सुरबितोन ट्रॉफी जो है टेनिस के फील्ड में दी जाती है और इस बार ये दी गई है 2023 में एंडी मुर्रे को। अगला question, what is the twelfth edition of joint military exercise between India and Maldives? तो इंडिया और मालदीव्स के बीच की जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज का नाम आपको बताना है। तो ये है एक्स एकुवरिन, यानी कि एक्सरसाइज एकुवरिन इसका नाम है, जो कि उत्तराखंड में हेल्ड की गई थी। नेक्स्ट है Bihu Ku is a festival celebrated in, तो वीहू को जो है ये फेस्टिवल होता है अरुणाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन, पलकी फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? पलकी फेस्टिवल है महाराष्ट्र का। अगला question, the first ever women kabaddi league has been inaugurated in which country? तो फर्स्ट वुमेन कबड्डी लीग हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, दुबई में इसे इनॉग्रेट किया गया। Next, Asia cup will be hosted in which country? तो एशिया कप जो है पाकिस्तान और श्रीलंका बोथ वन एंड टू में होने वाली है। नेक्स्ट है, आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि रेबल अगेंस्ट द राज ये बुक जो है ये किसने लिखी है, जिन्हें अभी रिसेंटली एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड प्राइज़ दिया गया है, ठीक है। तो ये जो बुक है इसे लिखा गया है by Ramchandra Guha. Next question, who won the inter intercontinental cup? तो इंटरकॉन्टिनेंटल कप जीता है इंडिया ने, ठीक है। अगला question, what is the mascot of thirty seventh edition of Indian national games? तो इंडियन नेशनल गेम्स का थर्टी सेवेंथ एडिशन जो होने वाला है इसका मैस्कॉट है मोगा। अगला question, who became the first Indian to win Asian fencing championship? तो ये जीता है किसने? ये जीता है यहाँ पे भवानी देवी ने। अगला question, who has been elected as PM of Finland? तो पीएम कौन बन गया है फिनलैंड के? ये बन गया है पेट्री ओरपो। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been awarded with forty fifth European essay prize? तो फोर्टी फिफ्थ यूरोपियन एसे प्राइज दिया गया है अरुंधति रॉय को। अगला question, international yoga day is observed on, तो ये ऑब्जर्व किया जाता है जून ट्वेंटी फर्स्ट को। इस बार का इसका थीम था योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। अगला question, the peace prize for German book trade for twenty twenty three has been awarded to, तो ये पीस प्राइज दिया गया है किन्हें? ये दिया गया है सलमान रुश्दी को। अगला क्वेश्चन देखिए, who is the winner of Canada Grand Prix? तो कनाडा ग्रैंड प्रिक्स को जीता है यहाँ पे मैक्स वर्स्टैपेन ने। अगला question, who won the squash world cup twenty twenty three? तो स्क्वॉश वर्ल्ड कप को जीता है यहाँ पे इजिप्ट। अगला, the first Moto GP event will be hosted in which state in India? तो देखिए पहला मोटो जीपी इवेंट होने वाला है इंडिया में, तो ये ऑर्गेनाइज किया जाने वाला है उत्तर प्रदेश में।
नेक्स्ट है what is India's rank in global gender index? तो इंडिया का rank in global gender index है 127। अगला question, who has been appointed as chairman of GIFT City? तो गिफ्ट सिटी के चेयरमैन बनाया गया है किन्हें? हसमुख अधिया को। अगला question, symphony to jazz is a book written by, तो ये जो बुक है इसे लिखा है किसने? ये लिखा है अंकित खेमका ने। अगला question, Vitasta Mahotsav is a festival of which state? तो वितत्सा महोत्सव जो है ये जम्मू कश्मीर का एक फेस्टिवल है। अगला question, Gaan Ngai festival is celebrated in, तो गान नगाई फेस्टिवल को भी सेलिब्रेट किया जाता है मणिपुर में। अगला question, who has become seventy ninth grand master? तो सेवेंटी नाइन्थ ग्रैंड मास्टर बन गए हैं प्रनेश एम। अगला question, which of the following becomes, who of the following becomes first women cricketer to get bronze statue at Sydney cricket ground? तो सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में पहली वुमेन क्रिकेटर जिनका स्टैचू बनाया गया है कौन है? तो ये है Belinda Clark. Again very very important question. अगला क्वेश्चन देखिए, which among the following city becomes the first ever to host Formula E championship race? तो देखिए हमने बात की अभी जीपी इवेंट की, है ना, मोटो जीपी इवेंट जो होने वाली है उत्तर प्रदेश में, बट इससे पहले already Formula E championship race हो चुकी है, तो जिसे ऑर्गेनाइज़ किया गया था कहाँ पे? हैदराबाद में ऑर्गेनाइज़ किया गया था, ठीक है। तो आपको ये दोनों पॉइंट्स में कंफ्यूज मत नहीं होना है, ठीक है। अगला question, Ambedkar a life book written by, तो अंबेडकर अ लाइफ जो ये बुक है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, लिखा गया है बाई शशि थरूर। अगला क्वेश्चन, हमने ऑलरेडी पढ़ा ना जुआरी बीच, तो ये जो है गोवा का है। अगला question, India's first purple fresh fest was organised in, तो इंडिया का पहला पर्पल फेस्ट जो है ये गोवा में ऑर्गेनाइज किया गया। अगला question, who is the CEO of F S S A I? तो एफ एस एस ए आई के सीईओ बन गए हैं जी कमला वर्धन राव। अगला क्वेश्चन है, where has the 700 feet wall of peace a masterpiece of mural art inaugurated? तो ये जो है इनॉग्रेट किया गया है चेरपुल्लासेरी केरला में। अगला question, seventy fifth Indian army day was observed on, तो इसे यहाँ पे ऑब्जर्व किया गया था कब? फिफ्टींथ जनवरी को यहाँ पे ऑब्जर्व किया गया था। अगला question, who has won seventy first annual Miss Universe pageant? तो ये जीता है किन्होंने मिस यूनिवर्स पेजेंट? ये जीता है आर बॉनी गैब्रियल ने, ठीक है। अगला question, which union territory has become fully digital making all services digital? तो पहली यूनियन टेरिटरी जिसने अपने सारे गवर्नेंस जितने भी रिलेटेड वो हैं प्लेटफॉर्म्स उनको डिजिटल कर दिया है, ठीक है। तो ये बन जाती है जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है, Varuna naval exercise is between India and, तो इंडिया और फ्रांस के बीच का ये मिलिट्री या नेवल एक्सरसाइज है वरुणा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, माघी मेला Festival is held in, तो माघी मेला जो है ये पंजाब में हेल्ड होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, India's deepest metro station to be built at, तो इंडिया का डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन जो है ये बनाया जाने वाला है पुणे में। अगला question, which airport won the best sustainable greenfield airport award, तो ये जो है मोपा एयरपोर्ट यानी कि मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट गोवा को दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, which state targets to become first state to green energy state by, तो ग्रीन एनर्जी स्टेट बन जाएगी बाई 2025, तो ये जो है ये हिमाचल प्रदेश की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट है, North India's largest floating solar power plant will be inaugurated in, तो ये इनॉग्रेट किया जाएगा चंडीगढ़ में। अगला question, Indian first nasal vaccine against COVID nineteen iNCOVACC made by, तो ये जो नेज़ल वैक्सीन है, है ना, ये जो है इसे किसने बनाया था? ये बनाया था भारत बायोटेक ने। अगला question, Veer Guardian is a military exercise between, तो ये इंडिया और जापान के बीच की मिलिट्री एक्सरसाइज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, UNESCO designate Odesa a world heritage in danger, तो ये ओडेसा जो है कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये यूक्रेन में है, ठीक है। तो ये है, ये ऐसे दिखती है बिल्डिंग। अगला question, India's first mission to sun will be launched by ISRO in June July, तो इसका नाम क्या है आपको ये बताना है, ठीक है। तो इसरो का पहला सन का एक मिशन जो है जिसका नाम रखा गया है आदित्य एल वन, इसे जून और जुलाई में इसे लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट है, एनुअल ऑरेंज फेस्टिवल कहाँ पे हुआ है? तो ये ऑर्गेनाइज किया गया था नागालैंड में, ठीक है। अगला question, Martyrs Day is which country has won under 19 cricket world cup, तो अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप जो है ये किस कंट्री ने जीता है? तो इसे जीता है इंडिया ने। Next question, Mughal garden in New Delhi is renamed as, तो मुगल गार्डन जो है न्यू दिल्ली में इसका न्यू नाम कर दिया गया है क्या? अमृत उद्यान कर दिया गया है इसका नाम, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, which country has named as the partner of India in Bio Asia 2023, तो बायो एशिया में इंडिया का पार्टनर कंट्री बन जाता है यूनाइटेड किंगडम। नेक्स्ट है, which country won F I H hockey world cup, तो F I H hockey world cup को यहाँ पे जीता है जर्मनी ने। Next question, which edition of Khelo India youth game has begun in Madhya Pradesh, तो मध्य प्रदेश में खेलो इंडिया यूथ गेम को खेला गया था, तो इसका कौन सा एडिशन था ये? इसका फिफ्थ एडिशन था ये, ठीक है। नेक्स्ट है, who won the men single match of Australian Open, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन को जीता है नोवाक जोकोविक ने। नेक्स्ट है, who has become new vice chief of Indian air force, तो हमने ये ऑलरेडी पढ़ लिया, ठीक है। इंडियन एयरफोर्स के न्यू वाइस चीफ बन गए हैं ए पी सिंह। नेक्स्ट है, who has been selected as brand ambassador of Arunachal Pradesh, तो अरुणाचल प्रदेश के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं संजय दत्त। अगला question, पॉवर्टी ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी ये बुक किसने लिखी है? तो ये जो है मेघनाथ देसाई के द्वारा लिखी और रिलीज़ की गई है। नेक्स्ट है world wetland day is celebrated on, very very important. World wetland day जो है ये होता है सेकेंड फरवरी को। तो इसका थीम था इस बार का it's time for wetland restoration, ठीक है, तो थीम को अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है world cancer day is marked on, तो वर्ल्ड कैंसर डे जो है ये मार्क किया जाता है ऑन फेब फोर्थ। अगला क्वेश्चन, एशिया का लार्जेस्ट हेलीकॉप्टर फैक्ट्री हमने ऑलरेडी डिस्कस किया इसे, है ना, तुमकुरु कर्नाटका में इसे इनॉग्रेट किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Kala Ghoda art festival to begin in, तो काला घोड़ा आर्ट फेस्टिवल जो है ये ऑर्गेनाइज किया गया था महाराष्ट्र में। अगला question, Sri Lanka celebrated its how में, मतलब कि कौन सा एडिशन वाला इनका इंडिपेंडेंस डे इन्होंने सेलिब्रेट किया, आपको ये बताना है। सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे था इनका ये वाला। तो देखिए ये सब मैंने आपको दिया है, प्लीज़ आप पढ़ लीजिए। और अगर आपको इसका डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो मैंने बताया ना आपको, इसका आपको डिटेल्ड वीडियो मिल जाएगा। जो मंथली Current Affairs है वहाँ पे हमने इन सबको अच्छे से एक्सप्लेन किया है। ये वीडियो में ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये बहुत लेंदी हो जाएगा, फिर आपके लिए प्रॉब्लम होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए आप, who has awarded with Mathrubhumi book of the year, तो Mathrubhumi book of the year दिया गया है पेगी मोहन को। नेक्स्ट है who of the following will be the world's first living heritage university, तो इनमें से कौन सा वर्ल्ड का पहला लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी बन जाएगा, ये है Vishwa Bharati university. Next question, victory city is a new book released by, तो विक्ट्री सिटी बुक को रिलीज किया गया है by Salman Rushdie. Next question है Atma life time award is given to, तो आत्मा लाइफ टाइम अवार्ड जो है ये दिया गया है के एम मामेम को, जो कि है M D of M R F limited. अगला question, I C C T twenty women world cup going to be held in, तो ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, इसकी विनर रही थी ऑस्ट्रेलिया और रनर अप रही थी साउथ अफ्रीका। तो जिस जो रनर अप थी उसी ने इसे होस्ट किया था। तो आपको इस तरीके से मैंने आपको बताया था याद रखने को, तो इसकी होस्ट थी साउथ अफ्रीका। अगला question, which cricketer becomes first captain to score century in all formats of cricket, तो हर फॉर्मेट ऑफ क्रिकेट में इन्होंने सेंचुरी करी है, कौन है? रोहित शर्मा। अगला question, national women day is celebrated on, तो नेशनल वुमेन डे होता है थर्टीन्थ फेब को। अगला question, who won the first ever Formula E race held in Hyderabad, तो हमने अभी पढ़ा था ना कि फार्मूला ई रेस जो है हैदराबाद में हुआ था, इसकी विनर कौन रहे थे? जीन एरिक वर्गने रहे थे इसके विनर। अगला question, PM inaugurated fourteenth edition of Aero India in, तो fourteenth edition of Aero India जो है ये बेंगलुरु में करवाया गया था।
Next question, Minister of Science and Technology Jitendra Singh inaugurated International Biotech Conclave in. तो इंटरनेशनल बायोटेक कॉन्क्लेव को कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया था? ये इम्फाल मणिपुर में इसे इनॉग्रेट किया गया था। अगला क्वेश्चन है, who won the Khelo India Youth Game? तो खो-, खेलो इंडिया यूथ गेम की विनर रही हैं कौन? महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been awarded with Felix Houphouet Boigny UNESCO Peace Prize? तो ये दिया गया है एंजेला मेर्कल को। अगला question, Shinkula tunnel will be constructed to provide connectivity between. तो शिंकुला टनल जो है ये कनेक्टिविटी देगा किसे किसे? हिमाचल और लद्दाख को ये कनेक्ट करने वाला है। कौन? शिंकुला टनल। अगला question, Tarkash is a military exercise between. तो ये जो है मिलिट्री एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया एंड श्रीलंका। अगला question, Shivamogga airport is inaugurated by prime minister, it is situated in which state? तो ये कर्नाटका में सिचुएटेड है। अगला question, who has been appointed as CEO of YouTube? तो यूट्यूब के सीईओ बन गए हैं नील मोहन। अगला question, Dharma Guardian is a military exercise between. तो धर्मा गार्जियन जो है ये मिलिट्री एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया एंड जापान। अगला, what is the India's rank in global labour resilience index? तो ग्लोबल लेबर रेजिलेंस इंडेक्स में इंडिया का रैंक है सिक्सटी फिफ्थ। नेक्स्ट है, who has been appointed as CEO of NITI Aayog? तो नीति आयोग के सीईओ बन गए हैं कौन? B V R Subrahmanyam. Next है, Dustlik is a training exercise between India and. तो डस्टलिंक जो है ये एक ट्रेनिंग एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया एंड उज्बेकिस्तान। अगला question, eighteenth World Security Congress to be held in. तो ये हेल्ड किया गया था जयपुर में। अगला question, who won Ranji Trophy title? तो रणजी ट्रॉफी टाइटल को जीता है सौराष्ट्र ने। अगला क्वेश्चन देखिएगा, first nuclear plant of North India to be built in. तो इन न्यू नॉर्थ इंडिया का पहला न्यूक्लियर प्लांट जो है ये बनाया गया है कहाँ पे? हरियाणा में। अगला question, who won best actress award in Dada Saheb Phalke award? तो ये जीता है आलिया भट्ट ने। Who is PM of Italy? Italy के पीएम कौन है? ये है जॉर्जिया मेलोनी। अगला question, Khajuraho dance festival to be organised in. तो खजुराहो डांस फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज किया गया था मध्य प्रदेश में। अगला question, who won the Argentina title? तो अर्जेंटीना ओपन टाइटल को जीता है कार्लोस अल्कट्राज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who wrote the book Modi shaping the global order in flux? तो ये बुक को लिखा है जेपी नड्डा ने। अगला क्वेश्चन है, who has been awarded with International Mother Language Award? तो इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज अवार्ड दिया गया है किन्हें? ये दिया गया है महेंद्र मिश्रा को।
चलिए, तो ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। तो गाइज़ यहाँ पे हमने जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे ना उन सबको यहाँ पे डिस्कस किया है। तो आपको क्या करना है, एक बार ये पूरा वीडियो पूरा देख लेना है और उसके बाद फिर से एक बार देख करके आपको खुद से आंसर करने हैं सारे को। तो इस तरीके से अगर आप करते हैं आपके सारे क्वेश्चंस जो हैं लास्ट 6 मंथ्स के वो कवर हो जाएंगे। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है सारे आने वाले एग्जाम्स के लिए, तो इन सबको अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। ठीक है, thank you, have a nice day.